नमस्कार दोस्तों, Amit Thinks YouTube channel में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम आसानी से Windows ten पीसी को अपने स्मार्ट टीवी पे ओपन कर सकते हैं। मतलब अपने लैपटॉप वो सेम स्क्रीन हमारे स्मार्ट टीवी पे आ जाएगी बिना किसी H D M I cable के और सिर्फ वायरलेस से, वायरलेस सपोर्ट, मतलब कोई वायर नहीं लगेगी। तो ये हमारा Windows ten सिस्टम है और ये दोस्तों हमारा टीवी है। देखिए अब आपको इसको कैसे कनेक्ट करेंगे देखते हैं। हमने डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो ऐड कर दी है, लिंक ऐड कर दिया, उसको देखिए आप और अपने टीवी पे इंटरनेट चला दीजिए, वाईफाई। उसके बाद उसके बाद अपने लैपटॉप पे जाइए और और की टाइप कीजिए विंडो पी। ये देखिए विंडो पी मैं टाइप करूँगा, टाइप किया मैंने, टाइप कर दी। देखिए राइट में आ गया P C screen only, duplicate, extend, second screen only. इसमें आप डुप्लीकेट कर सकते हैं पीसी स्क्रीन, लेकिन सबसे सिंपल ये है कि connect to a wireless display पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे सारे डिवाइसेज आ जाएंगे, लेकिन ना तो हमारा ब्लूटूथ ऑन है लैपटॉप का, ना तो हमारा वायरलेस ऑन है, मतलब वाईफाई भी ऑन नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको सारे डिवाइसेज आसपास के टीवीज़ वगैरह सब कुछ दिख जाए कि कौन से कौन से डिवाइसेज है जो कनेक्ट हो सकते हैं, तो सबसे पहले इंटरनेट ऑन कीजिए और ब्लूटूथ ऑन कीजिए। ब्लूटूथ ऑन करने के लिए स्टार्ट पे जाइए, ब्लूटूथ लिखिए, क्लिक कीजिए, क्लिक करते ऑन कर दीजिए। उसके बाद इंटरनेट ऑन कर दीजिए। दोनों करना सही है। पहली बार अगर आप पहली बार कनेक्ट कर रहे हैं, देखिए not connected है, इस पर आप अपना इंटरनेट कनेक्ट कीजिए। देखिए हमने कनेक्ट कर दिया, कनेक्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, विंडोज़ पी दोबारा प्रेस कर देते हैं। देखिए प्रेस करते आ गया। अब इसमें connect to a wireless display, connect to a wireless display मतलब हमारा टीवी, क्लिक कीजिए। अब देखिए सर्च करने आ गया सारा ये ये हमारा एलजी का टीवी, इसी तरह आपका टीवी यहाँ पे आ जाएगा। क्लिक करेंगे आप, क्लिक करा आपने, अभी सर्च कर रहा है, कनेक्ट करेगा। अब देखिए लिखा रहा है Amit Diwan request screen sharing to a T V. ये क्यों आ रहा है? क्योंकि हम अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर रहे हैं। जब आप पहली बार करेंगे आपका यहाँ पे येस करना होगा, हाँ हम अलाउ करते हैं। हमने मैंने मैंने पहले से किया हुआ इसलिए ये सीधा कनेक्ट कर देगा।